अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ Coconut Pudding की रेसिपी शेयर करूंगी। यह एक बहुत ही औसम डिज़र्ट है और इसका बनाना काफ़ी आसान है, लेकिन ये जितना आसान है बनाने में इसका टेस्ट उतना ही लाजवाब है। इसे आप बहुत ही इजीली जो है रेडी कर सकते हैं, लेकिन ये डिज़र्ट जो है सबको बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो आपके यहाँ कोई गेस्ट आए तो आप इसे ज़रूर बनाएं। तो चलिए देख लें इसे बनाने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है। यहाँ देखिए मैंने तीन कप जो है दूध ले लिया है और यहाँ पे एक कप दूध ले लिया है। एक कप जो है डेसिकेटेड कोकोनट है, नारियल का बुरादा, और छः टेबल स्पून यहाँ शक्कर ले लिया है। तो कुल मिला के मैंने यहाँ एक लीटर दूध लिया है, तीन कप वहाँ और एक कप यहाँ। तो इसमें जो मैंने पाँच टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर डाल दिया था, लेकिन आप सिर्फ चार टेबल स्पून का ही इस्तेमाल करिएगा, क्योंकि मेरा जो बैटर बहुत थिक हो गया था तो मुझे एक कप दूध फिर से मिलाना पड़ा था हल्का गर्म करके। तो आप यहाँ पे जो है सिर्फ चार टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर का ही इस्तेमाल करें। इसे अच्छे से घोल के इसका एक फाइन सा घोल रेडी कर लेंगे। यहाँ देखिए दूध गर्म हो गया था तो हमने इसमें शक्कर डाल दी है और शक्कर को पहले मेल्ट करेंगे। जब शक्कर अच्छे से मेल्ट हो जाएगी तो जो कॉर्नफ्लोर का घोल हमने रेडी किया था उसको थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएंगे और दूसरे हाथ से लगातार चलाते जाएंगे। ये देखिए दूध काफ़ी थिक हो गया था, इसलिए मैंने आप लोगों से पहले बताया था कि आप यहाँ पे चार टेबल स्पून ही कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल करिएगा। तो यहाँ पे मैंने जो है नारियल का बुरादा भी डाल दिया है। देखिए मैंने एक कप दूध जो है फिर से गर्म करके इसमें डाल दिया क्योंकि वो काफ़ी थिक हो गया था। तो यहाँ मैंने दो टेबल स्पून भर के जो है मलाई डाल दी है, इससे टेस्ट बहुत ज़बरदस्त आता है। और एक टेबल स्पून यहाँ मैंने बटर डाल दिया है। इन चीज़ों से क्या होता है कि टेस्ट जो है जस्ट डबल हो जाता है। यहाँ देखिए ब्रेड को मैंने सर्विंग डिश में असेंबल कर लिया है और इस पे मैं जो है मिक्स फ्रूट जूस डाल दूँगी। जूस डालने से क्या होता है कि हमारी ब्रेड जो है बिल्कुल जूसी हो जाती है और बहुत ही ज़बरदस्त इसका एक फ्लेवर आता है। तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करिएगा जूस डाल के, आप देखेंगे कि एक अलग ही सा जो है फ्लेवर आ जाता है हमारी डिश में। तो ये देखिए काफ़ी थिक हो गया है। हमारी पुडिंग का जो बैटर था ये काफ़ी जो थिक हो गया है। तो हम इसे चला के थोड़ा सा और पका लेंगे। ये बिल्कुल रेडी है। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और अपनी ब्रेड के ऊपर ये सारे जो पुडिंग है इसको पोर कर देंगे।
अच्छे से चारों तरफ हम इसे पोर करेंगे। ये बहुत ही टेस्टी होता है। जब इसे हम चारों तरफ पोर कर लेंगे, बिल्कुल सेट कर लेंगे, तो हम इसे फ्रिज में कम से कम दो घंटे के लिए रख देंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाए। दो घंटा फ्रिज में रखना ज़रूरी है, तो आप लोग इसे जो है दो घंटे के लिए ज़रूर फ्रिज में रखें। तो देखिए मैंने इसे दो घंटे जो है फ्रिज में रख दिया था। अब ये बहुत अच्छे से सेट हो गया है। तो इसे मैंने कुछ जो पिस्ता बारीक कट कर लिया था उसे इसे गार्निश कर देंगे। यहाँ पे मैंने कुछ ड्राई रोज़ पेटल्स लिए हुए थे, उनसे भी गार्निशिंग कर लेंगे। इससे क्या है कि हमारी जो डिश है वो लुक वाइज भी बहुत अच्छी लगने लगती है। आप अपने मनपसंद तरीके से भी इसे गार्निश कर सकते हैं। तो लाइए अब कट करके दिखा देते हैं कि ये कितना ज़बरदस्त जो है हमारा डिज़र्ट रेडी हुआ है। आप देख रहे होंगे इसकी लेयरिंग कितनी परफेक्ट हुई है। तो ये बहुत ही टेस्टी होता है, आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिए तो मैं इसे टेस्ट करके बताती हूँ कि ये टेस्ट में कैसा हुआ है। तो आप लोग यकीन मानिएगा ये बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही टेस्टी रेडी हुआ है। तो आप लोग भी इसे घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा नारियल की पुडिंग को। तो अगर आप लोग को मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर चैनल पे नए हैं तो मेरी आप लोगों से हम्बल रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर ना जाएं। Thanks for watching.